वेल्कम बच्चों आज हम करने जा रहे हैं भाशा भाशा किसे कहते हैं भाशा वह साधन है जिसके द्वारा मनुश्य बोलकर, सुनकर, लिखकर या पढ़कर अपने मन के भावों और विचारों को दूसरों के समक्ष प्रकट करता है अत्वा जिस माध्यम से हम अपने भावों या विचारों को दूसरों को समझा सके और दूसरों के भावों या विचारों को समझ सके उसे हम भाशा कहते हैं भाषा कितने परकार की होती है भाषा तीन परकार की होती है मोखिक भाषा लिखित भाषा संकेतिक भाषा तो मोखिक भाषा किसे कहते हैं भाषा का वह रूप जिसमें वेक्ति अपने विचारों को बोल कर प्रकट करता है और दूसरा वेक्ति सुनकर उनको समझता है भाषा जिसमें एक वेक्ति बोल रहा है और दूसरा उसको सुनकर समझ तो यह कुमसी भाषा होगी? मोखिक भाषा लिखित भाषा भाशा की जिस रूप में हम अपने विशारों को लिख कर प्रकट करते हैं उसे लिखित भाशा कहते हैं मतलब हमने रिटन में जो लिखा है वो हमारी लिखित भाशा है इसे समझने के लिए पत्र लिखा जाता है ठीक है जैसे हम पहले पत्र लिखते थे आज कल हम क्या करते है में सर ВоSp comment करते हैं वृटक्साप करते हैं यह लिखित रूप है भाशा का अब हमारा ऐस्री भाषा का कौनवाज को रूप है? शांगेतिक भाशा क्या होती है भाशा कि जिस माध्यम से हम अ अपने विचारों एशारों से उचारों के माध्यम से दूशरों को समझाते हैं वह संकेतिक भाषा कहते हैं जैसे जो वेकति बोल नहीं सकता सुन नहीं चकता तो वह कौन से भाषा समझता है इशारों की भाषा या बिचा जब बोलता नहीं चैसे पहले अपना यह पादा मिला ऑपफिक पुलिस जो है जो सिग्नल्स पर खड़ी होती है वह कैसे समझाती है इशारों से इशारों वाली भाषा होती है उसको हम क्या कहते हैं संकेतिक भाषा तो भाषा के कौन-कौन से तीन रूप हो गए मोखिक भाषा लिखित भाषा और संकेतिक भाषा जब भाषा की बात होती है तो हमारे सामने कुछ जैसे राज भाषा भाषा राष्ट्र भाषा और बोली तो आज हम उनके बारे में भी जानेंगी कि यह क्या है किसी प्रदेश की राजय सरकार के द्वारा उस राजय के अंतरगत प्रशाशनिक कारें को संपन करने के लिए जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है उसे हम राज इस भाषा को महतव दिया जाता है मतलब उस राजय में लोग जिस भाषा को बोल रहे हैं समझ रहे हैं और राजय के पूरे काम गाज उस भाषा में हो रहे हैं वो राज भाषा कहलाती है भारतिया सविधान में राजियों और केंद्र शाषित प्रदेशों के लिए हिंदी के अक्तरिक 21 अन्य भाषाएं राजभाषाएं सविकार की गई हैं तो 21 अन्य ओगई तो हिंदु को मिला के कुल कित्ती भाषा ओए होगी 22 सविधान के अश्टम अंसुची में कुल 22 भारतिय भाषाओं को स्थान प्राप्ट हुए राजे की विधान सभा सभायें बहुमत के अधार पर किसी एक भाषा को अत्वा चाहें तो एक अधिक भाषाओं को भी अपने राजे की राजभाषा घोशित कर सकती हैं अब आगी हमारी बात राश्ट भाषा की राश्ट भाषा की राश्ट भाषा की एक प्रतिनिधित करती है मतलब पूरा राजे हमारा पूरा र सीख okay you won'tник भारत में कि नादए प्रधा सब्सक्राइब जए बहुझा हो सकती चुनिए सब्सक्राइब उसए हमारी हिन्दी बहते हैं अब बात एक टिय बुली के brotha Heart स्थमीट क्षेतर नोजने भली भाषा के लностью का बोली एक दितनाही द rendered को हम बोली कहते हैं और बोली हर थोड़े गैप के बाद बोली चेंज हो जाती है एक एरिया के बाद आपकी बोली चेंज हो जाती है यह आपने भी नोट किया होगा कि आप थोड़ी थोड़ी दूरी पर देखते हो तो लोगों की भाषा में कुछ-कुछ चेंज आता है तो व हम अपनी बात को दूसरों को बोल कर बताते हैं यह भाशा का कौन सा रूप है बताईए कौन सा रूप है मोखिक या लिखित बोल कर बताने वाला कौन सा रूप होता है मोखिक बिल्कूल मोखिक के आगे टिक लगा दीजिए हम दूसरों की बात को डैश समझ सकते हैं बोल कर दूसरों की बात को कैसे समझते हैं, सुनकर, तो किसके आगे टिक लगा देंगे, सुनकर, क्या हमारी भाषा भांती पशुपक्षियों की भी अपनी भाषा बोली होती है, क्या पशुपक्षियों की भी कोई बोली होती है, नहीं, पशुपक्षियों की कोई बोली नहीं होती वो शिर्फ आवाजे निकालते हैं, हाथी क्या करता है, चिंगारता है या धाहरता है, हाथी चिंगारता है, अब आईए अपने ख़प रशन पर, ख़प रशन क्या कह रहा है, रिक्ति थान भरो, विचारों के अदान परदान के माध्यम को डैश कहते हैं, क्या कहते हैं, भा तोनों ठीक है पत्र ले खनभाशा का डचार रूप होता है पत्र की लिखना कौन gustaría ooghah लिखित रूप शुरू-शुरू में बच्चे 20 बाद करना को इने हुआ जनकेतिक बाद प्राफिक पूलिस यह आता यात के संचालन में ड्ैोप भाषा का प्रयोble either प्रुबकियाउक है बाःचत के दूरुप होते हैं कौन-घॉरी इनमें रूप कने कंरी हैं और लेखिखत भाषा को खाले आ मट-चेत भाषा का देश रूप कोजाई है मोखिक रूप भाषा के तीन रूप होते हैं अब तीन में कौन कौन से आ जाएंगे मोखिक रूप लिखित रूप और संकेतिक रूप समचार पत्र भाषा का कौन सा रूप है लिखित रूप है समचार सुनना मोखिक रूप है और समचार पत्र लिखित रूप है रेडियो पर गाने सुनना भाषा का कौन सा रूप है? मोखिक रूप है चुप रहने का संकेत करना कौन सा रूप है? संकेति भाषा इशारों का सही विकल्प पर टिक का और गलत पर क्रोश का निशान लगाएं जब हम आपस में बात करते हैं तो वे है भाषा की मोखिक रूप क्या लाता है? बिल्कुल ठिक है पत्र लेखन भाषा का मोखिक रूप है? नहीं, लिखित रूप है तो यह क्या हो गया? क्रोश अपने मन की बात के ऐवल बोल कर ही बताई जा सकती है? नहीं, आप लिखकर भी बता सकते हो दूसरों तक पहुंचाते हैं बिल्कुल यह टिक है भारत में केवल हिंदी ही बोली जाती है नहीं यह भी क्रोष है भाषा वहसाधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को केवल पढ़ कर समझते हैं नहीं यह क्रोष है भाषा की लिखित रूप को हम पढ़ नहीं सकते नहीं पढ़ सकते हैं लिखित रूप को पढ़ सकते हैं तो यह क्या हो गया क्रोष हो गया लिखित भाषा के वल बोली जाती है नहीं आप उसको पढ़ भी सकते हो खाली बोली थोड़ा जाएगी तो यह भी क्या हो गया क्रोष हो गया अब आपने घर भाग में क्या करने है दो दो उधारन देने, मोखिक भाषा के दो उधारन क्या होगे, लिखित भाषा के दो उधारन देने और संकेतिक भाषा के दो उधारन देने, मोखिक भाषा के दो उधारन कैसे होगे, टेलिफोन पर बात करना और न्यूस सुनना, लिखित भाषा के दो उधारन कौन से होग अपण कामों देदेट से मिलत प्रेंट सुने में मोखिक कुछना पट्र पढ़ने निम लिखित प्रशना के उत्तर करते हैं आप अपने मंद की बात कैसे बताते हो भाशा के दुवारा भाशा किसे कहते हैं इसका उतर तो हम बिल्गुल से पहले कर चुके हैं भाशा वह साधने जिससे दुवारा हम अपने मन के विविचार बोलकर या लिखकर प्रकट करते हैं भाशा के किते भेद होते हैं भाशा के तीन भेद होते हैं नाम का रूप है लिखित रूप है शिक्षिक का पढ़ाना भशा का कौन सा रूप है मोखिक रूप है आशा करती हूं आपको यह सब अच्छे से समझ आ गया होगा अगर आपको समझ आ गया तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्स वोचिंग कर दो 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 कर दो